यह दिखिए यह आटा चक्की का नया पत्थर है जो कटके रेडी हो चुका है और यह वाला कटने को तयार है और यह दूसरा जो यहां पर काला काला निशान आपको दिखाई दे रहा है यह अभी घिस के सेटिंग हो रहा था इसके बज़े से यह आपको काला काला जो निशान नजर आ रहा है यह अभी ग्राइंडर से कटर होगा कटर होने के बाद यह जो आपको काला काला दिखाई दे रहा है इस तरह से ग्राइंडर में कटर काटिंग होने के बाद आपको इस तरह से दिखेगा जो दिखे यह फिंसिंग हो चुका है इस तरह के था और इस तरह से हो जाएगा बहुती अच्छी तरह का से ग्राइंडिंग हो जाएगा यह आपको दिख रहा है और यहां पर ग्राइंडिंग नहीं हुआ है यह आप देख पा रहे हैं अच्छी तरीका से ग्राइंडिंग हो जाए इनने के बाद आपको इस तरह से लूप आएगा यह आप देख पायेंगे इस तरह से देखिए और इसको देखिए फोड़ा सा काला काला निशान नजर आ रहा है इस तरफ से भी काला काला नासी में ज़रा रहा है दोना तरफ से ये कट के तयार है और ये अभी काटा जाएगा काटर मेशिन से अक्टब मेशिन से कट के तयार हो जाएगा और ये बहुती काला काला निशान नजर आ रहा है आपको देखे यहां पर 9,5 inच के बराबर है देखे ये तैर इंच के बराबर काटा गया है सबी पक्थर को यहां पर भी देखेंगे आप यह देड़ इंच ही हो रहा है यह देड़ इंच यह इसका भी देड़ इंच इसका भी देड़ इंच इसका भी देड़ इंच करके काटा गया है और यहां पर देखे थोड़ा सा धलान है यहां पर आप देख पाएंगे यह उप और ये उपर का हिस्सा बहुत ही उपर है और ये देखें बहुत ही ड्हलान है इस तरह से आपको हर बार इस तरह से कटना है जब मिशोगी देख पाएंगी यहां पर पर एंड करने से तरह और आपका बहुत है और अव्हे रहाएं ऊन सैंटक है देख पाई रखेंगे इस to시에 कोने के तरव आपको काट ना है तभी आपका निकलेगा बहुती बारी काटा निकलेगा आपको बीड़ करना है ये देखे सबस्क्राइबक है एक एकका टिन सब्सक्राइब faj libyिच वर्य को बढारा पीट आपको बीट करके काटना,здर है। बारा बारा बीट जो पहले से दिया जाता है कमपनी के तरफ से बारा बीट आपको उसी तरह से काटना है देखिए मैंने ये काट के रखा है अभी मैं उसको काटने वाला हूँ ये काटाने गया है ये नया पत्थर है एक बार सेटिंग होने के बाद उसको खॉल के हम अभी द पत्तर को काटना है वहाँ है आटा चक्की और ये आटा क्एक काट के आपको लगाना है और आप देख पा रहे हैं और ये मेरे वीडियो ये जो बहुत अच्छा आटाच की का वीडियो है आप मेरे वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजे और मेरे चैनल में नए है तो जरूर सस्क्राइब कर दीजे आज के लिए इतना ही धन्यवाद